नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और मेरे चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, D.El.Ed 3rd semester math में आज का हमारा पाठ्यक्रम है घातांक की अवधारणा, पूर्णांक तथा परिमेय संख्याओं को घातांक रूप में लिखना। आज हम इस पे चर्चा करेंगे और इस पे आधारित सवालों को भी देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, देखता, देखते हैं घातांक क्या होता है। घातांक एक्सपोनेंट, यदि किसी पूर्ण संख्या x को m बार गुणा किया जाए तो गुणनफल x का m घात प्राप्त होगा, जिसको संकेत में x पे m से प्रदर्शित करेंगे, x पे घाते m से प्रदर्शित करेंगे। अब इसको देखिए, जैसे x x x इसका गुणा देखिए m बार किया गया, यानी x गुणे x गुणे x कितनी बार, m बार, तो यह बराबर हो जाएगा x पे घात m, x पे घात m, अर्थात जितनी बार गुणा हो जाएगा वही घात ऊपर आ जाएगी। जहां यह x जो है आधार कहलाता है और m क्या कहलाती है, घात। x आधार और m घात। अब आगे देखिए घातांक के नियम, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है घातांक के नियम। पहला नियम देखिए है x पे घाते m और गुणे x पे घाते n। अब देख लीजिए आधार समान है, दोनों का आधार समान है और गुणन की संक्रिया है तो घातें जोड़ी जाएंगी, तो x पे घात हो जाएगा m धन n, ये घात हमारी क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। दो या दो से चाहे जितने अधिक पद हों, हम क्या करेंगे, सभी घातों को जोड़ लेंगे। अगर आधार समान है और गुणन की संक्रिया है तो घातें जोड़ी जाएंगी। अगला देख लीजिए, x पे घाते m बाई x पे घाते n। अब यहां भी आधार दोनों का समान है लेकिन भाग की संक्रिया है तो घातें घटाई जाएंगी, तो x पे घाते m और minus n, x to the power क्या हो जाएगा, m minus n। अगला देखिए तीसरा नियम, x to the power m और टू दी पावर n, यानी x पे m की घात हो और टोटल पे n की घात हो, तो जब घात के ऊपर घात होता है तो घातों का गुणा हो जाता है। घात के ऊपर घात हो तो क्या होगा, घातों का गुणा, x to the power m n, m into n, m into n। अगला देखिए x to the power zero, x to the power zero equal to one, x पे जीरो घात का मान कितना होगा, वन होगा। कब होगा, जब x not equal to zero, यानी यह आधार हमारा शून्य नहीं होना चाहिए। अगर आधार शून्य नहीं है, कोई भी राशि है उस पे अगर शून्य की घात है तो उसका मान एक ही होगा। अगला देखिए x to the power minus m, x to the power minus m, तो देखिए इसका जब हम व्युत्क्रम करेंगे तो one by x to the power m हो जाएगा। यही घात हमारी धनात्मक हो जाएगी लेकिन नीचे हो जाएगी, one by x to the power m. अब इसका उल्टा समझिए, अगर यही x to the power m हो और हमको नीचे लाना रहे तो one by x to the power minus m हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा। और अगला देखिए x by y to the power n, यानी एक्स बटे वाई पे एन घात हो तो यह घात इस पे भी आएगी, यह घात इस पे भी आएगी, तो यह एक्स पे घाते एन भी हो जाएगा, वाई पे घाते एन हो जाएगा, यानी घात हमारी दोनों पे आ जाएगी। अगला देखिए a to the power x equal to b, अगर ए पे एक्स घात है बराबर बी के बराबर है, तो अगर इस घात को हम हटाना चाहते हैं तो जब यह घात दाहिने पक्ष में आएगी तो एक बटे के रूप में हो जाएगी, तो ए बराबर हो जाएगा बी पे घाते एक बटे एक्स, यहाँ एक्स घात है, यहाँ आई तो एक बटे एक्स घात हो जाएगी। अब आगे देखिए देख, दोस्तों करणी, करणी क्यों? क्योंकि करणी से रिलेटेड प्रश्न घातांक में रहते हैं, इसलिए करणी भी जान लीजिए। करणी सर्ड्स, जब किसी संख्या का वर्गमूल अंडर रूट निकालने पर पूर्ण रूप से मान न ज्ञात किया जा सके तो उस वर्गमूल को करणी कहते हैं। अब इसको समझिए उदाहरण से, जैसे x square equal to y, तो अभी हमने बताया है कि अगर x बराबर हमको निकालना होगा तो यह घात दाहिने पक्ष में जाएगी तो बटे के रूप में हो जाएगी, वन बाई टू हो जाएगा, और यही वन बाई टू घात ही हमारी करणी होती है। वन बाई टू घात हमारी क्या हो जाएगी? करणी, यानी करणी में वाई हो जाएगा। और देखिए दोस्तों यह कोने में हम यहाँ दो लिखे हैं, क्यों? क्योंकि यही हमारी करणी घात है, लेकिन दो घात छिपी रहती है, लिखा नहीं जाता, लेकिन दो से अधिक घात हम लिखते हैं, तीन चार पाँच छह लिखते हैं। अगर करणी में कोई राशि लिखी गई है और करणी के अंदर एक कोने में कुछ न लिखा हो तो समझिए दो घात है। तो देखिए यहाँ हमने इसको लिख दिया अंडर रूट वाई, करणी में वाई, यहाँ करणी घात दो हम लिखते नहीं है, छिपी होती है। लेकिन देखिए अगर यही तीन हो, x to the power three यानी x cube equal to y, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा? यह तीन घात जब दाहिने पक्ष में आएगी तो एक बटे तीन घात हो जाएगी। अगर हम इसको वाई पे एक बटे तीन को करणी में लिखेंगे तो हम इस करणी घात तीन को यहाँ दर्शाएंगे, यहाँ अवश्य लिखना पड़ेगा, तीन चार पाँच आगे चाहे जितना हो उसको आप यहाँ दर्शाएंगे, केवल दो रहता है तो नहीं दर्शाते हैं। आगे करणी के नियम में देख लीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है यह, आप देख लीजिए not equal वाला देख लीजिए, अक्सर गलती करते हैं लोग। अंडर रूट एक्स और धन अंडर रूट वाई, यानी करणी में एक्स धन करणी में वाई अलग अलग हो, लोग जोड़ देते हैं, लेकिन यह नहीं, not equal, यानी अगर करणी में एक्स हो और धन करणी में वाई, यह not equal बराबर नहीं होगा करणी में एक्स धन वाई के, यानी दोनों को हम करणी के अंदर जोड़ नहीं सकते हैं। और वही काम घटाने में भी होता है, करणी में एक्स ऋण करणी में वाई not equal to करणी में एक्स ऋण वाई, यानी घटा नहीं सकते हैं इसको। अब आगे देख लीजिए तीसरा, अगर करणी में एक्स हो और गुणे करणी में वाई, तो हम दोनों को एक ही करणी में लिख सकते हैं, करणी में एक्स इंटू वाई, करणी में एक्स इंटू वाई लिख सकते हैं, लेकिन ये करणी घात दोनों की समान होनी चाहिए, ध्यान दीजिएगा। यहाँ देख लीजिए, यहाँ करणी का मतलब करणी घात दो है, यहाँ करणी में एक्स भागा करणी में वाई, तो हो जाएगा एक ही करणी में एक्स बाई वाई हो जाएगा।
यहाँ देखिए करणी में यक्स और करणी घात यन, करणी घात यन है, तो अगर करणी हटाएंगे तो कितनी घात आएगी, एक बटे यन की घात आएगी। कितनी घात आएगी, एक बटे यन की। और यही यन नहीं होता, केवल करणी में यक्स होता तो कितनी घात आती, तब एक बटे दो की घात आती। अब यहाँ देखिए करणी में यक्स बाई वाई और घात यन है, तो हम इसको अलग अलग करणी में भी लिख सकते हैं। करणी में यक्स घात यन और बटे करणी में वाई घात यन। अगला देखिए करणी में यक्स इंटू वाई है और घात यन है, तो हम इसको अलग अलग भी कर सकते हैं। करणी में यक्स घात यन इंटू करणी में वाई घात यन। अब चलिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा जाए। तो महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए, यह क्वेश्चन देखिए कह रहा है दो पे घाते छह को सरल करो, दो पे घाते छह को सरल करो। तो कैसे सरल करेंगे, यहाँ देखिए दो पे घाते छह है तो दो का हम छह बार गुणा करेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। तो अब इसे गुणा करिए, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस दूना चौसठ। अगला देखिए इक्यासी को घातांकी रूप में लिखो। तो देखिए इक्यासी को घातांकी रूप में लिखने के लिए पहले हमको इक्यासी का गुणनखंड करना होगा। तो देखिए इक्यासी तीन से कटता चला जाएगा, तो तीन से काटेंगे सत्ताईस बार में कटेगा, फिर तीन से काटेंगे सत्ताईस को नौ बार में कटेगा। तो ऐसे आप जब अलग से हल करेंगे तो देखेंगे तीन का हम चार बार गुणा करेंगे तो इक्यासी होगा। देखिए तीन त्रिक का नौ और नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस तीन इक्यासी, तो तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन चार बार आया है ना, तो यही तीन पे घाते चार हो जाएगा, तीन पे घाते चार। अगला देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, ऋण पांच पे घाते सात में गुणनफल का चिन्ह क्या होगा। देखिए ये बहुत बड़ी राशि हो सकती है, पांच के स्थान पे हम पांच सौ पंद्रह भी लिख सकते हैं, तो आप गुणा नहीं कर पाएंगे क्योंकि पाँच सौ पंद्रह का ऋण पाँच सौ पंद्रह हो और सात हो तो आप ऋण पाँच सौ पंद्रह गुणे ऋण पाँच सौ पंद्रह गुणे ऋण पाँच सात बार लिखना होगा। तो यहाँ तो एक उदाहरण में हम आपको बता रहे हैं कि अगर ऋण पाँच पे घाते सात में गुणनफल का चिन्ह क्या होगा, तो आप बिना इसको हल किए ही अगर विकल्प में है धनात्मक ऋणात्मक तो आप यहाँ ऋणात्मक लिख सकते हैं। कैसे ऋणात्मक लिखेंगे दोस्तों देख लीजिए, अगर कोई ऋणात्मक संख्या हो और यह घात अगर विषम हो, देखो देखिए सात हमारा क्या है, विषम राशि है, विषम संख्या है, विषम हो तो ऋणात्मक और सम हो तो धनात्मक, याद रखिएगा। यदि ऋणात्मक पूर्णांक में सम घात हो तो गुणनफल धनात्मक होगा, यदि विषम घात हो तो गुणनफल क्या होगा, ऋणात्मक होगा। दोस्तों आप लोगों को एक चीज और कहना चाहता हूं दोस्तों कि अगर ये सब अच्छा लग रहा है तो आप लोग उसको लाइक जरूर दबा, लाइक बटन जरूर दबा दीजिए दोस्तों। और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा D.El.Ed बच्चों को जोड़िए, क्योंकि हमारे चैनल पर भी D.El.Ed की संख्या बहुत कम है। और आप लोग अगर लाइक करेंगे वीडियो तो हम और भी प्रेरित होकर के आगे अन्य विषयों का भी अच्छे तरीके से वीडियो बना सकेंगे।
आगे देख लीजिए दोस्तों, घातांकी रूप में लिखो, इसको हमको घातांकी रूप में लिखना है। तो करणी में पांच, आपको पता है करणी हटाएंगे एक बटे दो की घात आएगी। यहाँ करणी में सात है, करणी घात तीन है, करणी हटाएंगे तो यहाँ करणी घात तीन है तो एक बटे तीन घात आ जाएगी। यहाँ देखिए तीन बटे चार है करणी में और करणी घात चार है, आपको पता है करणी हटाएंगे तो एक बटे चार की घात आ जाएगी। करणी घात जितना रहेगा उसका अपोजिट हो जाएगा, वन बाई वन बाई हो जाएगा। यहाँ देखिए इसको हल करना, तीन पे घाते पांच गुणे तीन पे घाते दो गुणे तीन पे घाते सात बटे तीन पे घाते पांच को सरल करो। तो आप देखिए आधार समान गुणन की संक्रिया घाते जोड़ी जाएंगी, तो तीन पे घाते, देखिए तीन पे घाते पांच धन दो धन सात, अब बटे नीचे तीन पे घाते पांच रहेगा ही। अब जोड़िए पांच दो सात सात चौदह, अब देखिए तीन पे घाते चौदह बटे तीन पे घाते पांच, आधार समान भाग की संक्रिया घाते घटाई जाएंगी, तो तीन पे घाते चौदह ऋण पांच, चौदह में से पांच गया नौ, तीन पे घाते नौ। आगे देख लीजिए, सरल करो, दो पे घाते दो यक्स धन दो बराबर दो पे घाते यक्स ऋण पांच, इसको सरल करना है। तो कैसे सरल करेंगे, आधार समान है तो घातों की तुलना कर लेंगे, तो घातों की तुलना करेंगे दो यक्स धन दो बराबर यक्स ऋण पांच। तो अब देखिए यक्स को बाएं पक्ष में लाइए, यह यक्स आएगा बाएं पक्ष में ऋण यक्स हो जाएगा, और यह धन दो जाएगा तो ऋण दो हो जाएगा, क्योंकि चिन्ह बदल जाता है आपको पता है। अब दो यक्स में से एक यक्स घटा देंगे एक यक्स मिल जाएगा, और ऋण पांच ऋण दो मिलकर ऋण सात हो जाएगा। दोनों ऋणात्मक संख्या है, जुड़ेंगी ऋण सात हो जाएंगी। यहाँ देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, यह देखिए तीन करणी दिया हुआ है, करा कौन बड़ी है। अब करणी घात इसकी देखिए दो है, इसकी तीन है, इसकी चार है। देखिए इसके दो तीन चार कुछ नहीं लिखा रहे तो दो होता है, आपको पता है। तो पहले हम इस करणी घात का लसा लेंगे, लघुत्तम समापवर्त लेंगे, तो दो तीन चार का लघुत्तम समापवर्त हो जाएगा बारह। अब इस करणी घात को हमको बारह बनाना है, तो देखिए दो में कितने का गुणा कर दिया जाए कि बारह हो जाए, तो छह का गुणा होगा ना, तो हम इस दो की जगह हम लिख देंगे बारह, यानी दो में छह का गुणा किए हैं, तो यही छह का जो गुणा करेंगे वही करणी के अंदर जो राशि होगी उसके ऊपर घात बना देंगे, तो वही दो पे हमारी छह की घात हो जाएगी। अब यहाँ देखिए तीन है, इसको भी बारह बनाना है तो चार का गुणा करना होगा, तो जैसे हम इसको बारह बनाएंगे तो चार का गुणा करेंगे तो यह पंद्रह अंदर करणी के अंदर है ना, इस पर चार की घात लग जाएगी। यहाँ देखिए बारह चार है, इसको बारह बनाना तो तीन का गुणा करना होगा, तो चार तीन बारह। अब यही तीन का जो हमने गुणा किया है यही करणी के अंदर जो राशि होगी उसके ऊपर घात बना देंगे तो तीन की घात हो जाएगी। अब यहाँ देखिए यहाँ दो पे घाते छह यानी दो का छह बार गुणा दो गुणे दो गुणे दो गुणे छह बार होगा। यहाँ देखिए पंद्रह गुणे पंद्रह गुणे पंद्रह गुणे पंद्रह चार बार होगा। यहाँ बारह गुणे बारह गुणे बारह तीन बार होगा। तो आप देख रहे हैं सबसे बड़ी राशि यही पंद्रह है, उसका जब चार बार गुणा करेंगे पंद्रह गुणे पंद्रह गुणे पंद्रह गुणे पंद्रह तो यह राशि बहुत अधिक हो जाएगी, बहुत बड़ा गुणनफल होगा। तो यानी यह संख्या हमारी, यही जो हमारी जो करणीगत राशि है यह हमारी बड़ी है, तो यह किसका मान था, ये इसका मान था, तो यही हमारी बड़ी हो जाएगी। तो हमारा तो करणी में पंद्रह और घात तीन, यही हमारी बड़ी हो जाएगी। आगे देख लीजिए दोस्तों, यक्स पे घाते ऋण पाँच गुणे यक्स पे घाते सात बराबर पच्चीस, तो यक्स का मान ज्ञात करो। कैसे ज्ञात करेंगे? आधार समान गुणन की संक्रिया घाते जोड़ लीजिए, ऋण पाँच धन सात हो जाएगा बराबर पच्चीस, सात में से ऋण पाँच घटा देंगे दो हो जाएगा, यक्स पे घाते दो बराबर पच्चीस यानी यक्स स्क्वायर बराबर पच्चीस, तो यक्स बराबर, अब ये दो घात आएगी, एक बटे दो घात होती है यानी करणी में हो जाएगा पच्चीस। अब पच्चीस है तो पच्चीस का वर्गमूल लेना है तो पाँच गुणे पाँच, पाँच पचे पच्चीस, एक जोड़ा बन गया, पाँच बाहर आ गया। यहाँ देखिए बत्तीस पे घाते एक बटे पाँच का मान ज्ञात करो, तो बत्तीस पे घाते एक बटे पाँच, करणी में बत्तीस लिखिए और करणी घात हम करणी घात पाँच लिखिए। अब बत्तीस का फैक्टर कर लीजिए, तो देखिए दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, पाँच बार लिखेंगे, करणी घात पाँच है और अंदर पाँच बार दो आया है तो यह दो बाहर आ जाएगा। अगर करणी घात जितना रहता है उतने का जोड़ा बनना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ हमारा पाँच है, अब पाँच बार हमको दो मिल गया, दो बाहर आ गया। यहाँ देखिए सात पे घाते पाँच पे चार, सात बटे पाँच पे तीन और सात बटे पाँच पे यक्स ऋण वन, सरल करना है। तो यहाँ भी देखिए आधार समान गुणन की संक्रिया घाते जोड़ी जाएंगे, तो सात बटे पाँच पे चार धन तीन और यहाँ सात बटे पाँच बराबर यक्स ऋण वन। अब देखिए आधार समान है दोनों पक्षों में, घातों की तुलना करिए, तो घातों की तुलना करिए तो इसको पहले लिख लीजिए, ज्ञात करना है यक्स ऋण वन बराबर यहाँ चार तीन सात। तो देखिए इस ऋण एक को ले जाएंगे दाहिने पक्ष में, धन एक हो जाएगा तो यक्स बराबर आठ हो जाएगा। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त हो रहा। आप लोग एक, एक बार पुनः गुजारिश है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।